घर है एक मंदिर तुम मेरे देवता हो।
स्वर्ग से सुंदर सपनों से प्यारा होता है परिवार।
घर मंदिर।
ये देखिए कौन कौन से पौधे हमने लगा दिए हैं। सारे एक लाइन से लग गए। अच्छा से ही दिखा रही हूँ। लो तुम दिखा दो। क्या भाई? सुबह सुबह। रम्या क्या कर रही है? ये देखिए पौधे लगाए जा रहे हैं।
बेटा करो मिट्टी खोदो।
मासी फर्श से न खुदे कब तक ऐसे ऐसे।
फरसा से नहीं, खुरपी से खुरपी से होता है, सीखो।
हाँ तो उधर नहीं बेटा मेहनत करना सीखो।
हम लोग खुरपी से सब कुछ कर देते थे।
ज़ोर लगा खोद बेटा वो तरना होला।
ज़ोर लगाओ लगाओ, सिखाओ सिखाओ गोलू।
ऐसे नहीं होता बेटा ला बताओ। ऐसे पकड़ के ठीक।
रम्या की ट्रेनिंग शुरू है, क्योंकि बच्चा जब थोड़ा सा बड़ा होता है तो मम्मी की गोद से निकल के उसको बाहर के काम भी करने चाहिए। ये देखिए, ट्रेनिंग का ही एक ये पार्ट है। देख ली, अब दूसरा तुम गड्ढा करोगी। बच्चों में ना पावर ज़्यादा होती है तो ये मत समझो कि कमज़ोर हो, आपसे नहीं होगा। धनवा आई तो धनवा आई तो धनवा हेने न रही।
अरे लाइन में नहीं लाइन से नहीं जाता वही लाइन है बस है जा है तर रही बाउंड्री।
आई बने, धनवा आई तो धनवा हेने रही। क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? चाय शान हो। देखिए, चाय बन रही है हमारी। आज नवरात्रि का है, पहला दिन और ये भी व्रत है। मैं इसको मना कर रही हूँ कि नौ दिन व्रत मत रखो।
रेड लेना।
नहीं तो बोल रही है कि नहीं, नौ दिन का व्रत रखना ही है। तो हम लोग पियेंगे चाय अभी। दो चाय। कौन? यहाँ पे फ्रूट ले आके रखे हैं, अभी इनको धोने हैं। चाय मेरी।
पेड़ा खा लिया।
पेड़ा हाँ पेड़ा खा ली हूँ मैं।
चल चाय पी चल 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 चल।
चाय चाय गरम। का? तो कैसे हो आप सब? मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Gaon ki Shanti में। और आज है नवरात्रि का पहला दिन तो मैं आप सभी को पैर छू के प्रणाम कर रही हूँ। आप सब अपना आशीर्वाद मेरे ऊपर बनाए रखिएगा और माता रानी भी अपना आशीर्वाद मेरे पे आप सब पे बनाए रखे, आप सब सब पे माता रानी अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। और आप में से कौन कौन व्रत है? मैं भी व्रत हूँ और हमारे घर में सब लोग व्रत हैं। मेरी सिस्टर भी हैं, मेरे हस्बैंड भी हैं। तो आज लोग हम, आज हम सब लोग व्रत हैं। हम लोग का आ, तो मैंने सुबह की पूजा ख़त्म करके सोचा कि चलो आप सबसे थोड़ी सी बातें कर लूँ। आप सबकी नवरात्रि कैसे मन रही है ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। नवरात्रि में आप सब आ, कैसे पूजा पाठ करते हैं ये भी कमेंट करिएगा।
तो यहाँ पे हो रही है मेरी सुबह सुबह की पूजा। मेरी सिस्टर पूजा कर चुकी हैं और रम्या को भी मैंने बोला कि बहुत इंग्लिश गाने सुनती हो, बहुत सारा इंग्लिश में पढ़ाई भी करती हो, हिंदी भी पढ़ती हो, सब करती हो, तो तुम चलो आज मुझे दुर्गा चालीसा पढ़ो। आ, क्योंकि ये सारी चीज़ें अपना जो होता है वो कल्चर होता है और बच्चों में हर एक चीज़ आनी ही चाहिए। तो यहाँ पे बस मैं दिया वगैरह हर जगह दिखा दूँगी, पूरे घर में दिया दिखा दूँगी। और मैं ऐसे जो है वो सुबह सुबह का आज का जो है पूजा वो मैंने स्टार्ट कर दिया है। लेकिन आज ही के दिन मेरी सिस्टर लोगों को जो है वो जाना पड़ा क्योंकि आ, क्या बोलूँ मैं आप सबको, उनकी भी कैरियर, उनकी भी ज़िंदगी का सवाल है। मेरे पास रह के वो पढ़ाई नहीं कर पाएंगी वो आ, तो जाना ही पड़ेगा। थोड़ा सा इमोशनल ये घड़ी हो जाता है, लेकिन नहीं समझ में आता है ऐसे मैं क्या बोलूँ आप सबसे।
तो थोड़ी सी मैं इमोशनल हो गई क्योंकि मेरी सिस्टर आप सबको पता है मेरी तबीयत ख़राब थी तो वो लोग दौड़ के चली आई थी मेरे लिए सिर्फ। और आप सबको पता ही होगा कि इस महीने मतलब अगले महीने बहुत सारे एग्ज़ाम आ रहे हैं जो वन डे एग्ज़ाम की मतलब तैयारी कर रहे हैं या फिर सीटेड या टेट का कुछ ऐसा कुछ आया है तो उसके लिए उनको जाना पड़ा। क्या कर सकते हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। आ, लेकिन थोड़ा सा दुख हुआ। मैं चाह रही थी कि वो नवरात्रि भर रुके, लेकिन वो बोल रही थी कि आ, मतलब जैसे कि मम्मियाँ होती हैं ना कि बेटा दिवाली में भी आना, जैसे हर त्यौहार में तो तुम्हें हम हम लोग चाहिए ही चाहिए, हमारे बिना तो तुम लोग का तुम्हारा कुछ होगा नहीं, तो तुम अभी दिवाली में भी बुलाओगी हमें और आ, कुछ ऐसा प्रोग्राम बीच में एक, एक दो बार तुम बुला ही लोगी दी, तो इतना इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इस बार वो कुछ ज़्यादा टाइम तक रुक गई, जैसे कि दस पंद्रह दिन, दस पंद्रह दिन नहीं, माफ़ करिएगा, लेकिन हाँ एक हफ्ते या डेढ़ हफ्ते तो वो लोग वो लोग रुकी ही मेरे पास। तो बहुत इमोशनल अटैचमेंट है क्योंकि आप सबको भी पता है हमारी मम्मी नहीं है तो हम सब बहनें ही एक दूसरे में सब अपने माँ का रूप देखते हैं और एक दूसरे को उसी तरीके से, शायद मम्मी होती तो जिस तरीके से रखती उसी तरीके से रहते हैं। तो मेरा नवरात्रि का नौ दिनों का व्रत है और मैं कलश स्थापना जो होता है, जो जाई वगैरह जमा के वो सारी चीज़ें इस बार करने वाली थी, लेकिन कुछ कारण के वजह से नहीं हो पाया। शायद माता रानी का
ना रहा हो, माता रानी नहीं चाहती हूँ, अभी कुछ मेरे में कमी रह गई हो इसीलिए, वरना मेरा बहुत मन था इस साल। लेकिन कोई बात नहीं, अगली बार कर लेंगे ऐसा हम सोच रहे हैं। लेकिन कुछ रीज़न था जिसकी वजह से नहीं किया। ये लोग चली गई हैं, आज व्रत है तो फिर मेरा मन मूड थोड़ा ऑफ हो गया तो मैं थोड़ी देर के लिए लेट गई थी। और अभी मैं जाऊंगी अरम्या के लिए बनाऊंगी, क्या बनेगा, मैगी। तो क्योंकि अरम्या का व्रत नहीं है, अरम्या जब बहुत छोटी थी ना, एक डेढ़ दो साल की, जब बोल रही थी तो बोलती थी कि मैं नहीं खाऊंगी, मैं फ्रूट खाऊंगी। बहुत टैलेंटेड बच्ची, बहुत टैलेंटेड, अलग लेवल की टैलेंटेड। और डेढ़ साल की ये थी तब वो गाना गाती थी। और इन्वर्टर का आवाज़ आ रहा है, ऐसा खबर आ रहा है कि शायद आज हमारे घर में, घर में नहीं माफ़ करिएगा, गांव में ट्रांसफार्मर आ जाएगा। अगर आप गाजीपुर के हो और आपके पास ट्रांसफार्मर है तो प्लीज़ मुझे भेज दीजिए, मतलब हमारे गांव में कोई मेरा ऐसा वीडियो देख रहा है तो, क्योंकि इतनी ज़्यादा दिक्कत आप समझ सकते हैं, एक हफ्तों से ट्रांसफार्मर नहीं, पंखे का ना, पंखे का पत्ता तक नहीं चला है। तो अरम्या भी आज थोड़ा सा दुखी है क्योंकि मौसी नहीं, अरम्या की बेस्ट फ्रेंड है मौसी लोग। क्या होता है कि ये सब चीज़ें खेलना कूदना, ये सिखाना वो सिखाना, पढ़ाई लिखाई सारी चीज़ें अरम्या की मौसी लोगों के साथ होती है। कोई नहीं, अब शाम की पूजा के टाइम ही मैं मिलूंगी और वो सारी चीज़ें मैं शेयर करूंगी आप सबके
काय होनी मूड।
कब हम पूजा करत रहना तो आके कर लिए। इसका कोई असर नहीं होता इस पृथ्वी पर मरण मोह। और यहाँ पे जो है वो हो रही है मेरी पाठ वाली पूजा, जो पाठ होती है, तो मैंने सोचा कि चलो कौन से।
हम जाए वो सबको दिखा जाएगा।
और अभी यहाँ पे लाइट का बहुत समस्या है, बहुत ही ज़्यादा समस्या है, एकदम अंधेरा भी हो गया है। और साथ साथ में यहाँ पे इन्वर्टर भी एकदम जवाब दे चुका है दो हफ्तों से, तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। और यहाँ पे जो नेटवर्क है वो होता है जनरेटर से नहीं, नहीं होता, वो होती है बिजली से ही वो चलता है। जब बिजली का लाइट जब कनेक्शन आता है तो वो ही, तो वो लोग टावर को ऑन करते हैं, मतलब जो भी वहाँ पे फंक्शन होता होगा। इसलिए जब लाइट नहीं तो नेटवर्क नहीं, और बहुत ज़्यादा अभी दिक्कत झेल रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं। तो कैसी लगी वीडियो, कैसा लगा ये पूजा पाठ वगैरह सारी चीज़ें मैंने जो शेयर करी आप सबके साथ, वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कुछ गलती हुई होगी तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगी, और मुझे आप सलाह अपना ज़रूर दे सकते हैं।
मैंने अपना पाठ जो है वो शाम का ख़त्म कर लिया
और मैं कील, कवच, अर्गला ये सब चीज़ें पढ़ के पाठ का जो है वो करती हूँ। तो इसी तरीके से और आप कहेंगे तो मैं, अगर आप सब देखना पूरा चाहेंगे विस्तृत कि मैं सुबह से शाम तक नवरात्रि का पूजा कैसे करती हूँ तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करिए, मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। लेकिन आज के लिए बस इतनी सी ही वीडियो और आज कुछ अच्छा नहीं लगा क्योंकि कई दिनों के बाद होता है ना, जब जाती हैं तो तकलीफ़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो मैं मिलूँगी आप सबसे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना बेहद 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 ख्याल रखें। और मैं जा रही हूँ थोड़ा सा अभी ये चाय नाश्ते का प्रबंध करने के लिए। नाश्ता क्या सेब वगैरह मैं काटूँगी और आ, सोच रही हूँ कि सेंधा नमक मुझे खाना चाहिए कि नहीं। वैसे तो व्रत में खाते हैं तो शायद मैं कल से खाऊं क्योंकि नौ दिनों तक रहना है और मेरी तबीयत अगर बीच में ख़राब हो जाएगी तो ज़्यादा तकलीफ़ होगी। तो आज तो नहीं खाया है लेकिन कल से शुरू करूँगी। तो मैं मिलूँगी आप सबसे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सब ख्याल रखिए। और हाँ मैं ट्रांसफार्मर वाली बात जो बोली तो ट्रांसफार्मर तो आ गया है, लेकिन अभी लाइट की सप्लाई बस दस मिनट के लिए हुई, उसके बाद ये देखिए अंधेरा हो गया है। बिल्कुल भी यहाँ पे लाइट नहीं है। और वो डब्बे देख के ये मत बोलिएगा, वो बहुत काम करते हैं, ये जो डब्बे होते हैं ना, ये पार्सल वाले, ये इनमें आप बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं। और ऐसे फैमिली, ऐसे घर में, फैमिली नहीं मतलब व्रत के कारण थोड़ा सा अभी पूजा करके उठी ना, डायरेक्ट फ़ोन उठा लिया, क्योंकि काफ़ी लेट हो गया है पाठ करने में। अगर पूरा पाठ आप लोग कर रहे हैं मतलब एक अध्याय या दो अध्याय और वो सब पढ़ते हैं कील कवच अर्गला, तो कम से कम डेढ़ से दो घंटे का समय लग जाता है। इसलिए मैं मिलूँगी आप सबसे कल, क्योंकि ये वीडियो फिर लेट हो जाएगा तो ये वीडियो नहीं जा पाएगी आप सबके पास। तो अपना ख्याल रखिए, फिर से आप सबको हैप्पी नवरात्रि।